नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम प्रातः भ्रमणम पर चर्चा करेंगे। प्रातः भ्रमणम अर्थात सुबह की सैर या मॉर्निंग वॉक। तो पहले पाठ का अनुवाद कर लेते हैं। प्रातः भ्रमणम यानी सुबह की सैर अतीव अत्यंत स्वास्थ्यप्रदम यानी स्वास्थ्यवर्धक भवती होती है। सुबह की सैर अत्यंत स्वास्थ्यवर्धक होती है, यानी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है। अस्मिन समय, अस्मिन इस समय, समय में शुद्ध शुद्ध पवनः हवा वहती बहती है। इस समय में शुद्ध हवा बहती है। सर्वत्र, सर्वत्र का अर्थ होता है चारों ओर, वातावरणम चारों ओर का वातावरण, शांतिप्रदम शांति देने वाला, मनोहरम सुंदर, आह्लादकरम च और आनंदित करने वाला होता है। चारों ओर का वातावरण शांति देने वाला, सुंदर और आनंदित करने वाला होता है। सूर्यस्य किरणाः सूर्य की किरणें, अनुपमम सौंदर्यम, अनुपमम यानी अत्यंत, सौंदर्यम सुंदरता को, प्रसारयन्ति फैलाती हैं। सूर्य की किरणें अनुपम सौंदर्य फैलाती हैं। अनेके जनाः, अनेके अनेक, जनाः लोग, अनेक लोग, सूर्योदयात, सूर्योदयात यानी सूर्य उदय से पूर्वम पहले, सूर्य उदय से पहले, शय्याम त्यक्त्वा शैया को त्याग कर, बिस्तर को त्याग कर, भ्रमणाय गच्छन्ति घूमने के लिए चले जाते हैं। अनेक लोग सूर्य उदय से पहले बिस्तर को त्याग कर घूमने के लिए चले जाते हैं। केचन जनाः कुछ लोग, उद्यानम बगीचे में गत्वा जाकर व्यायामम कर कुर्वन्ति कुछ लोग बगीचे में जाकर व्यायाम करते हैं। एक बार इसका पूरा अनुवाद दोबारा से कर लेते हैं। सुबह का घूमना अत्यंत स्वास्थ्यवर्धक होता है। इस समय शुद्ध हवा बहती है। चारों ओर का वातावरण शांति देने वाला, सुंदर और आनंदित करने वाला होता है। सूर्य की किरणें अनुपम सौंदर्य फैलाती हैं। अनेक लोग सूर्य उदय से पहले बिस्तर को त्याग कर घूमने के लिए चले जाते हैं। कुछ लोग बगीचे में जाकर व्यायाम करते हैं। इन पंक्तियों में सुबह की सैर के विषय में बताया गया है कि सुबह जो व्यक्ति सैर करने जाते हैं वो स्वस्थ रहते हैं, क्योंकि सुबह के समय चारों ओर का वातावरण कैसा होता है, बहुत शुद्ध होता है। चारों ओर शुद्ध हवा बहती है, शांति होती है, कोई ट्रैफिक का शोर नहीं होता, लोगों का शोर नहीं होता, और जो सुबह का दृश्य होता है वो बहुत ही सुंदर होता है और मन को खुश कर देने वाला होता है। और सूर्य की जो किरणें होती हैं जब सूर्य की किरणें उगती हैं तो चारों तरफ जो रोशनी होती है उनकी किरणों से, वो हमें बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो सूर्य उदय से पहले ही बिस्तर को छोड़ देते हैं और घूमने के लिए निकल जाते हैं, और कुछ लोग बगीचे में जाकर व्यायाम करते हैं, Exercise करते हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रातः भ्रमणेन, सुबह के सैर से, सुबह की सैर से अनेके लाभाः, अनेक लाभ अपि सन्ति भी होते हैं। सुबह की सैर से अनेक लाभ भी होते हैं। यथा जैसे जनाः लोग स्वकार्याणि अपने कार्यों को समयेन कर्तुम शक्नुवन्ति, समयेन समय से कर्तुम करने में शक्नुवन्ति समर्थ होते हैं। जैसे लोग अपने कार्यों को समय से करने में समर्थ होते हैं। शरीरे शरीर में आलस्य नाशम, शरीर से क्या हो जाता है, आलस्य का नाश हो जाता है। स्फूर्तया च संचारम भवति, और स्फूर्ति का संचार होता है। शरीर से आलस का नाश हो जाता है और स्फूर्ति का संचार होता है। चित्ते, चित्ते का मतलब क्या है, मन में, सदैव हमेशा प्रसन्नता वर्तते, खुशी होती है, प्रसन्नता होती है। मन जो है वो हमेशा ही खुश रहता है, खुश होता है। मधुमेह रोग ग्रस्तेभ्य, मधुमेह क्या होता है, डायबिटीज। मधुमेह जो रोग है वो क्या है, डायबिटीज होती है, तो उसे हम हिंदी और Sanskrit में क्या कहते हैं, मधुमेह। तो मधुमेह रोग से ग्रसित लोगों के लिए तो, मधुमेह रोग से ग्रसित जनेभ्य लोगों के लिए, तू का मतलब है तो, प्रातः सुबह, भ्रमणम सुबह का घूमना, औषधि सदृशम, औषधि यानी दवाई के सदृशम समान वर्तते होता है। मधुमेह रोग से ग्रसित लोगों के लिए तो सुबह का घूमना औषधि के समान होता है। ते प्रतिदिनम, वे प्रतिदिन, प्रातः काले सुबह के समय, भ्रमणाय गच्छन्ति, वे सब प्रतिदिन सुबह के समय घूमने जाते हैं। स्वस्थयम च विन्दन्ति और स्वस्थ हो जाते हैं। एतदर्थम इसके लिए, इयम वेला यह वेला या यह समय, अमृत वेला अपि कथ्य, कथ्यते, इसके लिए यह वेला अमृत वेला भी कही जाती है। कहते हैं अमृत के समान है ये समय। अतः अस्माभि इसलिए हम सबको प्रातः भ्रमणम सुबह का घूमना या सुबह की सैर अवश्यमेव कर्तव्यम अवश्य करनी चाहिए। इसलिए हम सबको सुबह की सैर अवश्य ही करनी चाहिए। एक बार पूरा अनुवाद सुन लीजिए। सुबह घूमने से अनेक लाभ भी होते हैं। सुबह घूमने से या सुबह की सैर से अनेक लाभ भी होते हैं, जैसे लोग अपने कार्यों को समय से करने में समर्थ होते हैं, शरीर से आलस्य का नाश होता है और स्फूर्ति का संचार होता है, मन हमेशा ही प्रसन्न रहता है। मधुमेह रोग से ग्रसित लोगों के लिए तो सुबह का घूमना औषधि के समान है या दवाई के समान है। वे प्रतिदिन सुबह के समय घूमने जाते हैं और स्वस्थ हो जाते हैं। इन उनके लिए यह समय अमृत वेला भी कही जाती है। इसलिए हम सबको सुबह की सैर अवश्य करनी चाहिए। इस गद्यांश में ये बताया गया है कि सुबह घूमने के बहुत फायदे हैं, जैसे कि जो लोग सुबह घूमने जाते हैं वो अपने काम को समय से पहले ख़त्म कर लेते हैं या समय पे ख़त्म कर लेते हैं, क्योंकि उनके अंदर इतनी एनर्जी होती है। सुबह के घूमने से, सुबह की सैर से क्या होता है कि हमारे शरीर में जितना भी आलस है वो सब खत्म हो जाता है और हमारे अंदर एनर्जी आ जाती है, स्फूर्ति आ जाती है और हमारा मन हमेशा खुश रहता है। और कहते हैं जो डायबिटिक होते हैं, जो मधुमेह रोग से ग्रसित लोग होते हैं, उनके लिए तो सुबह का जो घूमना है वो एक दवाई है, एक मेडिसिन है, क्योंकि वो लोग जब सुबह घूमने जाते हैं तो उनके सुबह घूमने का क्या फ़ायदा होता है कि वो जल्दी ही ठीक हो जाते हैं। इस उनके लिए ये जो समय है वो अमृत वेला के समान है। मतलब एक अमृत है, कहते हैं अमृत पान करने वाला इंसान जो होता है वो अमर हो जाता है, यानी कभी बीमार नहीं पड़ता, हमेशा स्वस्थ रहता है। तो कहते हैं ऐसे लोगों के लिए तो ये जो समय है वो अमृत वेला के समान है और इसीलिए इसे अमृत वेला भी कहा गया है। इसलिए ये पाठ हमें ये संदेश देता है कि हम सबको सुबह की सैर अवश्य ही करनी चाहिए। बच्चों, अब हम पाठ के अभ्यास प्रश्नों पर भी चर्चा कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, शुद्धम विकल्पम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। शुद्ध विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। यहाँ पर हमें तीन तीन ऑप्शंस दिए गए हैं, तीन तीन बहु विकल्प दिए गए हैं। हमें एक सही विकल्प को चुनकर उत्तर लिखना है। अस्मिन समय डैश पवनः वहति। इस समय डैश हवा बहती है। कैसी हवा बहती है? शुद्ध, क्योंकि यहाँ पर जो पवन है वो पुल्लिंग है, तो इसलिए यहाँ पर शुद्ध भी जो उसका विशेषण हम लगाएँगे वो पुल्लिंग ही होगा। तो अस्मिन समय शुद्ध पवनः वहति, इस समय शुद्ध हवा बहती है। प्रातः भ्रमणेन, सुबह की सैर से डैश लाभाः अपि सन्ति, क्या हो जाएगा? अनेके, अनेके लाभाः अपि सन्ति, सुबह के घूमने के अनेक लाभ भी हैं। इयम वेला डैश कथ्यते, यह जो समय है क्या कहलाता है? अमृत वेला। यह समय अमृत वेला, अमृत का समय कहलाता है। अस्माभिः प्रातः भ्रमणम अवश्यमेव डैश, हमें सुबह की सैर अवश्य ही क्या करनी चाहिए? करनी चाहिए। तो करनी चाहिए के लिए क्या शब्द है? कर्तव्यम। हम सबको सुबह की सैर अवश्य ही करनी चाहिए।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दान तेषाम अर्थे सह मेल्यत। निम्नलिखित शब्दों को उनके अर्थों के साथ मिलाइए। यहाँ पर पहली लाइन में हमें Sanskrit शब्द दिए गए हैं और दूसरी लाइन में उनके अर्थ दिए गए हैं। हमें उन्हें मिलाकर लिखना है, जैसे लाभः, लाभः का क्या अर्थ है? फायदे। भ्रमणाय, भ्रमणाय का क्या अर्थ है? घूमने के लिए। उद्यानम, उद्यानम का क्या अर्थ है? बगीचा। त्यक्त्वा, त्यक्त्वा का क्या अर्थ है? छोड़कर। औषधि, औषधि का अर्थ क्या है? दवाई। केचन, केचन का क्या अर्थ है? कुछ। अगला प्रश्न है, उचित कर्तरी पदेन रिक्त स्थानानि पूरयत। उचित कर्ता पद से रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। अब यहाँ ब्रैकेट में देखिए हमें कर्ता पद दिया गया है और ये यहाँ पर सारे सर्वनाम शब्द हैं और ये लास्ट में सिर्फ एक संज्ञा शब्द दिया गया है, अहम आवाम, अहम आवाम वयम त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम सह तौ ते छात्रः छात्रौ छात्रा। जैसा कि मैंने आपको पिछले पाठों में सिखाया हुआ है कि हमें अगर हम ये रिक्त स्थान भर रहे हैं तो हमें पहले क्या देख लेनी है, हमें क्रिया देख लेनी है। क्रिया देखकर हम गेस कर लेंगे कि उसका सही कर्ता क्या होगा, क्योंकि जिस वचन में कर्ता होगा उसी वचन में उसकी क्रिया होती है। तो अब गच्छामि क्या है? उत्तम पुरुष एक वचन, तो यहाँ पर कर्ता भी क्या होगा? उत्तम पुरुष एक वचन का कर्ता होगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? अहम उद्यानम गच्छामि, मैं बगीचे में जा रहा हूँ। अब गच्छसी है, ये मध्यम पुरुष की क्रिया है एक वचन की, तो क्या हो जाएगा? त्वम, त्वम कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जा रहे हो। पठामः उत्तम पुरुष बहुवचन की क्रिया है, तो उत्तम पुरुष बहुवचन का शब्द क्या हो जाएगा? वयम विद्यालये पठामः, हम सब विद्यालय में पढ़ते हैं। डैश अधुना किम कुर्वन्ति, अब कुर्वन्ति क्या है? प्रथम पुरुष बहुवचन, तो सह तौ ते में क्या हो जाएगा? ते, ते अधुना किम कुर्वन्ति, वे सब अब क्या कर रहे हैं। वदतः, अब ये द्विवचन है प्रथम पुरुष का, तो यहाँ पर सर्वनाम नहीं है तो हमें संज्ञा में से ही देखना है। तो छात्रः छात्रौ छात्राः, तो द्विवचन क्या है? छात्रौ, तो यहाँ हो जाएगा छात्रौ उच्चै वदतः, दो छात्र जोर से बोल रहे हैं। अगला प्रश्न है, निर्देशानुसारम वचन परिवर्तन कुरुत। निर्देश के अनुसार वचन परिवर्तन कीजिए। जैसा कि हमें ब्रैकेट्स में बताया गया है कि कौन से वचन में हमें बदलना है, तो हम इन शब्द, इन क्रियाओं को उसी में बदलेंगे। जैसे भवती का हमें बहुवचन में बदलना है, भवती का बहुवचन क्या हो जाता है? भवती भवतः भवंती, तो बहुवचन क्या हो जाएगा? भवंती। कुर्वंती का द्विवचन क्या होगा? क्योंकि कुर्वंती जो है ये बहुवचन है, अब इसका द्विवचन क्या होगा? करोति कुरुतः कुर्वन्ति, तो क्या हो जाएगा? कुरुतः। गच्छन्ति का एक वचन क्या हो जाएगा? गच्छति गच्छतः गच्छन्ति होता है, तो एक वचन में क्या आता है? गच्छति। संति का द्विवचन बताना है हमें, तो अस्ति स्तः संति होता है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? स्तः। वहति का बहुवचन बताना है, तो वहति वहतः वहंती, तो वहंती क्या हो जाएगा? इसका बहुवचन हो जाएगा।
अगला है अधोलिखित पदानाम सहायतया वाक्यानि रचयत। नीचे लिखे शब्दों की सहायता से वाक्य बनाइए। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, संचारम, विंदंती, उद्यानम, सर्वत्र और गच्छन्ति। इसके हमें वाक्य बनाने हैं। जरूरी नहीं कि आप सब यही वाक्य बनाएं, आप इनसे छोटे वाक्य भी बना सकते हैं, लेकिन कर्ता और क्रिया का जो प्रयोग है वो बिल्कुल सही तरीके से होना चाहिए। पहला है संचारम। शरीरे स्फूर्तया संचारम भवति, शरीर में स्फूर्ति का संचार होता है। विंदंती, हो जाते हैं। ते प्रतिदिनं प्रातः काले भ्रमणाय गच्छन्ति च विंदन्ति। और क्या है कि वे सब प्रतिदिन सुबह के समय घूमने जाते हैं और क्या हो जाते हैं, स्वस्थ हो जाते हैं। उद्यानम जनाः प्रातः काले उद्यानम गच्छन्ति, लोग सुबह के समय बगीचे में जाते हैं। सर्वत्र सब ओर या चारों ओर का वातावरणम शांतिप्रदम भवति, चारों ओर का जो वातावरण है वो शांतिप्रद होता है। गच्छन्ति जनाः गच्छन्ति, लोग जाते हैं। यहाँ पर विंदंती जो वाला वाक्य है, यहाँ पर एक शब्द जो है वो मिसिंग है, वो आप पाठ में से देखकर लिख लीजिएगा कि यहाँ पर क्या था कि वे सब सुबह के समय घूमने जाते हैं और स्वस्थ हो जाते हैं, तो वहां से आप इस वाक्य को ठीक कर लीजिएगा। अगला है क्रियाकलापः, ये एक एक्टिविटी है। प्रातः भ्रमण से लाभ, इस विषय पर सभी छात्र Sanskrit में पांच पांच वाक्य लिखिए। जैसा कि मैंने पाठ के प्रारंभ में ही बताया था कि इस पाठ को हम एक अनुच्छेद के रूप में भी लिख सकते हैं, तो इस पाठ से आप प्रातः भ्रमण के ऊपर कोई भी पांच लाइनें स्वयं ही लिख लेंगे, पांच वाक्य स्वयं ही लिख लेंगे। अगला है योगासन के विषय में जानकारी एकत्र कीजिए और उसे अपनी परियोजना पुस्तिका में लिखिए। तो योगासन के क्या फायदे हैं, योग हमारे शरीर के लिए किस प्रकार उपयोगी है, ये भी आप अपनी एक्टिविटी बुक में कर सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है निम्नलिखित हिंदी शब्दों की Sanskrit लिखिए। यहाँ पर जो हमें हिंदी शब्द दिए गए हैं हमें उनके लिए Sanskrit शब्द लिखने हैं। करने के लिए, करने के लिए क्या हो जाएगा, कर्तुम। इसलिए, इसलिए अतः भी है और वहां पर एतदर्थम भी हम लिख सकते हैं। ये अतः और एतदर्थम दोनों को ही हम इसलिए के लिए प्रयोग कर सकते हैं। फैलाती हैं तो इसके लिए क्या हो जाएगा, प्रसारयंती। छोड़कर, छोड़कर का क्या हो जाएगा, त्यक्त्वा। अगला है मूल्यपरक प्रश्न, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आप जो करते हैं उनके सामने आम और जो नहीं करते उनके सामने न लिखिए। यहाँ पर आपको प्रश्न को ध्यान से देखना है, क्या है, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हम क्या करते हैं, प्रतिदिन स्नान, हाँ हम प्रतिदिन स्नान करते हैं।
विद्यालय का गृह कार्य, विद्यालय का गृह कार्य हम करते हैं लेकिन वो हमारे शरीर से संबंधित नहीं है, ठीक है, तो उसे हम, इसलिए हमने क्या लिख दिया, न। हम करते हैं विद्यालय का गृह कार्य लेकिन वो शरीर को स्वस्थ रखने के लिए नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ न कर देंगे। सूर्य उदय से पूर्व उठना, हाँ सूर्य उदय से पहले उठते हैं। रात को दूरदर्शन देखना नहीं, क्योंकि टीवी को रात में टीवी देखना मतलब अपनी आंखों को नुकसान पहुंचाना, तो इसलिए हम यहाँ क्या लिखेंगे, न। सुबह समाचार पत्र पढ़ना, सुबह समाचार पत्र पढ़ना वैसे अच्छा होता है लेकिन हम शरीर को स्वस्थ रखने के लिए नहीं कर रहे, हमें सिर्फ फिजिकल एक्टिविटीज के विषय में बताना है, तो यहाँ पर भी हम न लिखेंगे। और गर्म दूध पीना, हाँ, क्योंकि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें हेल्दी डाइट लेनी चाहिए, हमें दूध पीना चाहिए, अत्यधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए। तो यहाँ पर आ, कुछ बिंदु दिए गए थे जिनके आधार पे हमने हाँ या ना लिखा, लेकिन जैसा कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि जब भी हम मूल्यपरक प्रश्न करते हैं तो उसमें हम अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हैं। तो शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आप जो जो काम करते हैं उन सभी का वर्णन आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो बच्चों, आज हमने प्रातः भ्रमणम पाठ का हिंदी अनुवाद किया और पाठ के अभ्यास प्रश्न भी साथ-साथ ही किए। धन्यवाद।